ईश्वर कोई रहस्य नहीं है, न किसी गुस्य विधि से संबंधित है। उसे पाने के लिए किन्हीं जादुई कृत्यों में उलझन की आवश्यकता नहीं है। इतना ही पर्याप्त है कि हम ईश्वर को अपना समझें और उसके होकर रहें। इसकी प्रतिक्रिया एक ही हो सकती है, चिंतन, चरित्र और व्यवहार में उत्कृष्टता का समन्वय। ईश्वर का जब ध्यान उत्तम है, उसका मनन चिंतन भी करें। कथा गाथाओं का कथन श्रवण भी उत्तम है, पर स्मरण रखा जाए कि यह सब आरंभिक चरण है। इतने भर से यह नहीं हो सकता कि अंतराल में प्रभु के दर्शन होने लगे और उसकी यह उपस्थिति का अनुभव प्रत्यक्ष करने लगे। ये तभी संभव है जब हमारी विचारणा, आस्था, आकांक्षा और गतिविधियों में भी देवी चेतना का समावेश हो। स्वार्थ परायणता को सारे पापों की जड़ मानना चाहिए। सुखी, संपन्न और विचारशील समाज का निर्माण तभी हो सकता है जब उसके सदस्य संकीर्ण व्यक्तिवाद को छोड़कर व्यष्टिवाद के व्यापक दृष्टिकोण को अपनाते हैं। सहानुभूति तथा संवेदन ऐसी संजीवनी माना गया है जो किसी भी प्रकार से दुखी मनुष्य को आश्वस्त कर देती है। प्रेम एक दिव्य अमृत है जिसका आदान प्रदान मनुष्य को देवता के समान बना देता है। परमात्मा सत्य एवं शिव रूप है, अस्तु उसमें विश्वास रखने वाला, उसकी इच्छा का अनुगमन करने वाला आस्तिक कोई भी ऐसा काम करने से विरत ही रहने का प्रयत्न करेगा जो उसके मान्य परमात्मा के नियमों के विरुद्ध हो।